क्या आप अपनी लाइफ में वेल्थ एंड मनी अट्रैक्ट करना चाहते हैं with the help of law of attraction? इस वीडियो के अंदर मैं कुछ क्रिटिकल पॉइंट्स के बारे में बात करने वाला हूं जिनकी हेल्प से आप एक मनी मैग्नेट बन सकते हैं। Hey everyone, I am Pratyush. I am a husband, father and a transformation coach. आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो hit that subscribe button and hit that bell icon ताकि आपको जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, सो अब बात करते हैं कि आप अपनी लाइफ में मनी कैसे अट्रैक्ट कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले मेरा आपसे एक सवाल है और वो क्वेश्चन ये है कि what is money for you? आपके लिए मनी क्या है? मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को स्टॉप कर दीजिए फॉर फ्यू सेकेंड्स और कमेंट में मुझे बताइए कि आप मनी से क्या समझते हैं, मनी आपके लिए क्या है। ओके, तो आप जानते हैं मनी क्या है। Money is the energy of exchange, right? Money एक एनर्जी है एक्सचेंज करने की। अगर आप देखें कई हजारों साल पहले जब मनी नहीं थी, लोग चीज़ें एक्सचेंज करते थे। लेट्स से मैं एक फार्मर हूँ, मेरे पास सब्जियां हैं और आप शूज़ बनाते हैं, मुझे शूज़ चाहिए, मैं आपसे वेजिटेबल्स सब्जियां एक्सचेंज करता था और आप मुझे शूज़ दे देते थे, राइट? बट उसके साथ प्रॉब्लम ये थी कि हो सकता है कि आपको शायद वेजिटेबल्स नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी आपको एक्सचेंज करना पड़ता था। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मनी को इंट्रोड्यूस करा गया। अब मनी जो है वो कोई फिजिकल चीज़ नहीं है, you know, मनी के बहुत सारे रूप हैं। मनी स्टॉक्स में भी हो सकती है, मनी गोल्ड के रूप में भी हो सकती है, मनी आपके बैंक अकाउंट में हो सकती है, मनी आपके हाथों में हो सकती है, मनी आपके पेटीएम या फोन पे वॉलेट में भी हो सकती है। मनी के बहुत सारे रूप हैं, राइट? सो मनी एक स्पिरिचुअल चीज़ है, इसके बारे में हम और ज़्यादा बाद में बात करेंगे। अभी आपको एक चीज़ समझना है कि मनी जो है वो एक एनर्जी है एक्सचेंज की। आपकी लाइफ में जो भी लोग वैल्यू ऐड करते हैं आप उन्हें मनी देते हैं as an exchange of their services, right? आप मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं, आपका जो मोबाइल फ़ोन का बिल आता है एयरटेल आइडिया का, आप उसे पे करते हैं, you know, आप एक्सचेंज करते हैं वैल्यू। आप दूध वाले के साथ में मनी एक्सचेंज करते हैं क्योंकि आपको दूध मिल रहा है, राइट? ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट हमारे लाइफ के अंदर लोग होते हैं जिनसे हम मनी एक्सचेंज करते हैं क्योंकि वो हमारी लाइफ के अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू ऐड कर रहे हैं। So money is the energy of exchange, simple. Money इसके अलावा और कुछ नहीं है। और यहां पर आपको समझना बहुत जरूरी है, काफी सारे लोग सोचते हैं कि Law of Attraction का आप यूज कर रहे हैं तो आपको बस आंखें बंद करना है, मेडिटेशन करना है और विजुलाइज करना है कि आपकी लाइफ में मनी फ्लो हो रही है। लाइफ में मनी ऐसे फ्लो नहीं होगी। Money is the energy of exchange. आपको अपने आप से पूछना पड़ेगा कि आप क्या वैल्यू एक्सचेंज कर सकते हैं मनी को रिसीव करने के लिए। That is a key to attract money in your life. तो अपने आप से पूछिए कि आप मनी के बदले में क्या एक्सचेंज कर सकते हैं, किस एनर्जी को एक्सचेंज कर सकते हैं। I will come to that later. Now सबसे पहली चीज आप समझ गए हैं कि money is the energy of exchange. This is so key thing, right? Understand this. Now अब बात करते हैं कि आप अपनी लाइफ में मनी अट्रैक्ट कैसे कर सकते हैं। सबसे पहली चीज जो स्टेप नंबर वन है वो है आइडेंटिफाई, यानी कि आपको आइडेंटिफाई करना है कि आप क्या चाहते हैं लाइफ में। अधिकतर लोगों को अबंडेंस, वेल्थ, मनी नहीं मिलती लाइफ में बिकॉज वो क्लियर नहीं होते, वो जानते ही नहीं कि वो क्या चाहते हैं लाइफ में। बट मैं चाहता हूं कि अगर आप मनी अट्रैक्ट करना चाहते हैं अपनी लाइफ के अंदर, देन आइडेंटिफाई करिए कितनी मनी। अगर आप बोलते हैं कि I want financial freedom, I want money in my life, I want a lot of money in my life, money इससे नहीं आएगी। You have to be very very clear. So सबसे पहले आइडेंटिफाई करिए कि आप कितना अमाउंट चाहते हैं और आइडेंटिफाई करिए कि क्या करते हुए, you know, हमने देखा कि money is the energy of exchange. Money आपकी लाइफ में तभी फ्लो होगी जब आप कुछ वैल्यू एक्सचेंज करेंगे मनी uh, के साथ में, राइट? सो आइडेंटिफाई करिए कि आप कितना अमाउंट ऑफ मनी अर्न करना चाहते हैं, कितना अमाउंट ऑफ मनी आप चाहते हैं आपकी लाइफ में आए और उसके बदले में आप किस चीज को एक्सचेंज करेंगे। देखिए, अगर आप इस दुनिया के सारे रिच लोगों को देखें तो कहीं ना कहीं उन्होंने वैल्यू क्रिएट करी है। आप इलॉन मस्क को ले लें, अंबानी को ले लें, अदानी को ले लें, किसी को भी ले लें, और ये लोग जो भी वैल्यू ऐड कर रहे हैं लाइफ में, उसके बदले में लोग उनके साथ मनी एक्सचेंज कर रहे हैं। तो सबसे पहले इस कॉन्सेप्ट को बिल्कुल भूल जाए कि आपके लाइफ में मनी आप आंखें बंद कर लेंगे, विजुलाइज करेंगे, सोचेंगे और मनी फ्लो होने लग जाएगी। नहीं, you need to understand this thing कि आपको कुछ ना कुछ एक्सचेंज करना पड़ेगा। तो आइडेंटिफाई करिए कि आप कितनी मनी चाहते हैं लाइफ के अंदर, एंड दूसरी चीज क्या करते हुए आपकी लाइफ में मनी आएगी। Okay, this is very very important, be very clear on that. और साथ ही साथ में आप एक गाइडलाइन सेट कर सकते हैं कि you know by end of 2022 I will earn this much of money by doing this thing. Okay, this is, uh, this will be a very clear statement. So identify करिए, this is the step number one. Step number two है clear limiting beliefs. Okay, so क्या होता है कि हम इस दुनिया के अंदर आते हैं और जब हम आते हैं इस दुनिया के अंदर, हमारे माइंड के अंदर, सबकॉन्शियस माइंड में कोई प्रोग्रामिंग नहीं होती, हमारी कोई बिलीफ नहीं होती, मेमोरीज नहीं होती माइंड के अंदर। लेकिन जैसे ही हम इस दुनिया में जन्म लेते हैं और देखते हैं कि हमारे फैमिली मेम्बर्स कितना अर्न कर रहे हैं, जब मनी हमारे घर के अंदर आ रही है तो क्या जॉयफुल मेमोरीज है या फिर कोई पेन की मेमोरीज है, क्या बातें जो होती वो दुख की थी या फिर अच्छी थी। बचपन से हमारे साथ कई तरह की बातें बोली जाती है। You know, हमारे पेरेंट्स बोलते हैं, हमारे सिबलिंग्स बोलते हैं, हमारे टीचर्स बोलते हैं कि पैसा पेड़ पे नहीं उगता, पैसा कमाने के लिए दो नंबर के काम करना पड़ते हैं, पैसा कमाना इजी नहीं है, बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है। ऐसे बहुत सारी बिलीफ्स हमारे माइंड के अंदर होती है और अगर हम इन बिलीफ्स को अपने सबकॉन्शियस माइंड में क्लियर एंड अपग्रेड नहीं करेंगे तो मनी हमारी लाइफ में अट्रैक्ट नहीं हो पाएगी। सो, दूसरा जो स्टेप है वो है कि आप जो है पहले क्लियर करिए अपनी लिमिटिंग बिलीफ को। सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि आप मनी के बारे में सोचते क्या हैं। तो जस्ट अपनी आंखें बंद करिए और आप सोचिए आपके सामने मनी है, आप क्या सोचते हैं मनी के बारे में? क्या आपको फियर होता है मनी के बारे में सोच के कि मनी कभी आपकी लाइफ में नहीं आएगी? आपको क्या फील होता है, आपको क्या आ, ख्याल आते हैं मन में? बैठिए एक पेपर और पेन लेके और सोचिए कि मनी के बारे में आप अंदर से क्या सोचते हैं एंड आइडेंटिफाई करिए और फिर उन लिमिटिंग बिलीफ्स को क्लियर करिए एंड अपग्रेड करिए। अब आप अपनी लिमिटिंग बिलीफ्स को क्लियर करने के लिए affirmations का यूज़ कर सकते हैं, मेडिटेशन का यूज़ कर सकते हैं, विजुअलाइजेशन का यूज़ कर सकते हैं और भी बहुत सारी टेक्निक्स है जिनका आप यूज़ कर सकते हैं अपनी मनी बिलीफ्स को क्लियर करने के लिए। आगे आने वाले कुछ Videos के अंदर मैं लिमिटिंग बिलीफ्स को क्लियर करने के लिए कुछ बहुत ही पावरफुल टेक्निक्स बताने वाला हूं। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप वो Videos मिस ना करें। हमारा जो कोचिंग प्रोग्राम है REALITY SHIFTING, उसके अंदर हम बहुत डिटेल में जाते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं कि हम अपनी लाइफ में मनी अट्रैक्ट करेंगे कैसे और क्या करते हुए। एक ग्रैंड मास्टर प्लान है जो डिजाइन करा जाता है ताकि आप बिल्कुल एब्सोल्यूट क्लियर हो जाएं और यूनिवर्स को एकदम क्लियर सिग्नल भेजें कि आप क्या चाहते हैं और ताकि यूनिवर्स आपकी लाइफ में लोग, अपॉर्चुनिटीज एंड सिचुएशंस भेजे जिससे आप अपने गोल्स को अचीव कर सके। साथ ही साथ हम एडवांस टेक्निक्स का यूज करते हैं लिमिटिंग बिलीफ्स को क्लियर करने के लिए। So if you are interested to work close with me on my coaching program, आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी जहां पर आप one to one call book कर सकते हैं जो बिल्कुल फ्री है। बेसिकली मैं उन लोगों के साथ काम करता हूं जिनकी लाइफ में गोल्स हैं, जो बिजनेसमैन हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो कुछ अचीव करना चाहते हैं, और मैं उनकी हेल्प करता हूं उनकी आइडेंटिटी शिफ्ट करने के लिए ताकि वो अपने गोल्स ज़्यादा इजीली अचीव कर पाएँ। ओके, अब बात करते हैं स्टेप नंबर थ्री और जो है गोया। ओके, गोया का मतलब होता है गेट ऑफ योर एस, यानी कि एक्शंस लीजिए। एक बहुत ही आ, अच्छी स्टोरी थी। एक इंसान था, वो हर दिन भगवान की पूजा करता था, भगवान को बहुत मानता था। वो बोलता था कि hey God, you are almighty, you can do anything, give me grace to win the lottery. Okay, मुझे ग्रेस दीजिए कि मैं लॉटरी जीत जाऊं। और हर दिन वो प्रे करता था, लेकिन उसकी लॉटरी नहीं लगी। दिन बीत गए, हफ्ते चले गए, महीने बीत गए, उसकी लॉटरी नहीं लगी। एक दिन भगवान खुद प्रकट हुए और बोले कि my son, at least buy the lottery ticket. तो समझिए, आपकी लाइफ में मनी तब फ्लो होगी जब आप उसके लिए एक्शंस लेंगे। आप मनी की तरफ एक कदम आगे बढ़ाएंगे, मनी भी आपकी तरफ एक कदम आगे बढ़ाएगी। Like attracts like, law of attraction का एक बेसिक प्रिंसिपल है। सो, आगे बढ़िए, एक्शंस लीजिए टुवर्ड्स योर गोल। और मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप हसल करिए, बहुत ज्यादा हार्ड वर्क करिए, नहीं, मैं बिल्कुल हार्ड वर्क के खिलाफ हूं, बट मैं काम करने के साथ हूं। मैं चाहता हूं कि आप हर दिन बेबी स्टेप्स लें towards your goals. Baby steps are very underrated, लेकिन हर दिन आप एक बेबी स्टेप ले अपने गोल्स की तरफ, ताकि आपके गोल्स भी आपकी लाइफ में आगे बढ़ें आपकी तरफ और आप उन्हें इजीली अचीव कर पाएं।
सो स्टेप नंबर थ्री थी गोया नाउ. स्टेप नंबर फोर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आप इस वीडियो से किसी एक चीज को सीख के जा रहे हैं तो मैं चाहता हूं कि आप स्टेप नंबर फोर को सीख के जाएं, और वो स्टेप है appreciate the inflow and outflow of money. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप मनी को रिसीव कैसे करते हैं और खर्च कैसे करते हैं। देखिए, मनी एक एनर्जी है और वो आपकी लाइफ में तभी आएगी जब आप उसे अप्रिशिएट करेंगे। आपकी लाइफ में कोई भी चीज तभी आएगी जब आप उसे अप्रिशिएट करेंगे। आप मनी को किसी फ्रेंड की तरह समझिए। अगर आप उस फ्रेंड के बारे में बुरे ख्याल रखते हैं, आप उस फ्रेंड के बारे में डर रखते हैं, तो क्या वो फ्रेंड आपके घर पे आएगा? नहीं। मनी भी उसी तरीके से है। अगर आप मनी को देख के जॉय फील करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं, चाहे वो एक रुपया आपकी लाइफ के अंदर आ रहा हो या फिर सौ करोड़ रुपए, मनी इज मनी. आपको मनी को हमेशा अप्रिशिएट करना है। आपकी लाइफ में अभी जो भी मनी फ्लो हो रही है, अप्रिशिएट करना स्टार्ट करिए, थैंक यू बोलना स्टार्ट करिए। दूसरी चीज, जब मनी रिसीव कर रहे हो तब तो आपको थैंक यू बोलना ही है, लेकिन आप मनी को खर्च कैसे कर रहे हो, आप मनी जब किसी को देते हो तो आप कैसे आ, उस मनी को स्पेंड कर रहे हो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, जब भी आप मनी स्पेंड कर रहे हो हमेशा अप्रिशिएट करिए, बोलिए थैंक यू सो मच, अरिगातो मनी। एक बहुत ही अच्छी लाइन किसी ऑथर ने बोली थी, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, और उन्होंने कुछ कहा था कि मनी जो है वो एक माध्यम है अप्रिशिएट करने का। आपकी लाइफ में जब भी कोई इंसान वैल्यू ऐड करता है, आप किसी की लाइफ में वैल्यू ऐड करते हैं, तो अप्रिशिएट किया जाता है मनी को एक्सचेंज करके। आप मनी को जितना ज़्यादा अप्रिशिएट करेंगे, चाहे इनफ्लो हो या आउटफ्लो हो, आप मनी को एक मैसेज भेजेंगे कि आप मनी की रिस्पेक्ट करते हैं, आप मनी से प्यार करते हैं, आप मनी को अप्रिशिएट करते हैं, एंड देन मनी आपकी लाइफ में और ज़्यादा फ्लो होने लग जाएगी। इन सारे पॉइंट्स को याद करिए। देखिए, मनी के बारे में बहुत सारे वीडियोस आगे भी आने वाले हैं, बिकॉज इस वीडियो के अंदर मैं सारी चीजें कवर नहीं कर सकता, but right now I just wanted to repeat all this thing one more time ताकि आपको ये इंटरनलाइज हो जाए। Okay, what is money? Understand this, money is the energy of exchange. और यहां पर आप क्या एक्सचेंज कर सकते हैं? आप अपनी किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एक्सचेंज कर सकते हैं, राइट? आप एंटरटेनमेंट एक्सचेंज कर सकते हैं, या फिर आप लोगों की लाइफ में कोई वैल्यू ऐड कर सकते हैं। जब भी आप सॉल्यूशन देंगे किसी प्रॉब्लम का, आप एंटरटेनमेंट करेंगे लोगों का, या फिर आप वैल्यू ऐड करेंगे उनकी लाइफ में, आपकी लाइफ में मनी एक्सचेंज होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। सो पूछिए अपने आप से कि आप मनी के एक्सचेंज में क्या कर सकते हैं, क्या सॉल्यूशन दे सकते हैं, क्या एंटरटेनमेंट कर सकते हैं और क्या वैल्यू ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हमने स्टेप्स देखी मनी को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करने के लिए। पहले था आइडेंटिफाई करिए कि आप चाहते क्या हैं, you know, क्या करते हुए कितनी मनी और कब तक आप अचीव करना चाहते हैं, ये आइडेंटिफाई करिए, एकदम क्लियर हो जाइए। दूसरा था लिमिटिंग बिलीफ्स को आइडेंटिफाई करिए, आप मनी के बारे में सोचते क्या हैं और उन बिलीफ्स को क्लियर करिए। आप अफर्मेशन का यूज कर सकते हैं, meditation and also for visualisation. इन तीनों के वीडियोस आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएंगे, मैंने डिटेल्स में समझाया है कि ये क्या है और आप कैसे कर सकते हैं। तो आप मेरे Videos को देखना मत भूलिएगा। आप देख सकते हैं, आप वीडियो की लिस्ट में जाएंगे, आपको ये सारे Videos मिल जाएंगे, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में इनके लिंक आपको दे दूंगा। तीसरा था गोया, यानी कि get off your ass, actions लेना स्टार्ट करिए टूवर्ड्स your goals. आप जो भी मनी चाहते हो, आप लाइफ में जो भी अचीव करना चाहते हो, उसके टूवर्ड्स एक्शन लेना स्टार्ट करिए। अभी इस मोमेंट में आप जहां पर भी हैं, आपको परफेक्ट टाइम का या परफेक्ट होने का वेट नहीं करना है, आप अभी एक्शन लेना स्टार्ट करिए। चौथा था appreciate the inflow and outflow. Money को अप्रिशिएट करिए जब भी आप रिसीव कर रहे हैं, जब भी आप खर्च कर रहे हैं, हमेशा मनी को अप्रिशिएट करिए। जितना ज़्यादा आप अप्रिशिएट करेंगे, मनी आपकी लाइफ में और ज़्यादा फ्लो होगी। सो दैट्स ऑल। मैंने काफ़ी सारे पॉइंट्स कवर करे हैं कि आप एक मनी मैग्नेट कैसे बन सकते हैं। और अगर आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो पे लाइक करना, कमेंट करना मत भूलिएगा। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है इस चैनल को, सो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और डिटेल्ड Videos आपके लिए लेकर आने वाला हूं। So hit that subscribe button. So on that note, thank you so much for watching this video. I will see you in the next video. And screen पर आपको अफर्मेशन के बारे में, मेडिटेशन के बारे में Videos मिल जाएंगे, आप उन्हें देखना मत भूलिएगा। Thank you so much.